हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर एक और अपडेट जो है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आई है। तो ये अपडेट जो है ये रहेगी सेट से रिलेटेड, ठीक है। सेट मतलब स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट 2019, ठीक है। और इसका एडवर्टीजमेंट जो है आज ही जारी की गई है। डेट आप यहाँ पे देख सकते हो 10/12/2019, यानी कि 10 दिसंबर 2019, ठीक है। हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये नोटिफिकेशन आज ही अपलोड किया गया है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो आप इस नोटिफिकेशन को इनकी वेबसाइट के ऊपर भी चेक कर सकते हो और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको जो है लिंक मिल जाएगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं। Closing date for submission of online application through website is up to, तो 30 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, ग्यारह बजकर उनासठ मिनट तक आप जो है अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो है लिंक डिसेबल कर दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो 30 दिसंबर से पहले पहले आप अप्लाई कर देना, क्योंकि उसके बाद जो है उसके पे अगर आप तीस, तीस दिसंबर को ही करोगे तो हो सकता है साइट बिजी हो, तो इसलिए आप पहले ही अप्लाई कर देना 30 से पहले ही, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। State eligibility test for determining the eligibility for recruitment to the post of assistant professor के लिए ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है in universities and colleges located within the state of Himachal Pradesh. The test will be conducted in 20 subjects as listed below at various examination centre located at Shimla, Solan, Mandi, Dharamshala, Bilaspur, Hamirpur, Nahan, Una, Kullu and Chamba, subject to the number of candidates. तो इन इन जिलों में ये जो है यहाँ यहाँ पर ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है। आगे देखते हैं क्या है यहाँ पर। तो पूरी जानकारी जो है आप इनकी वेबसाइट से ऊपर भी जो है चेक कर सकते हो। वेबसाइट रहेगी W W W dot H P P S C dot H P dot G O V dot in slash H P P S C, ठीक है, हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन। और क्या क्या यहाँ पे लगेगा आपको पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस इनकी जो है वेबसाइट के ऊपर नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लेना। और इस नोटिफिकेशन से भी आप देख सकते हो और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा नोटिफिकेशन का। और अगर आपको किसी तरह की कोई दिक्कत आ रही होगी इस फॉर्म को फिल करने में तो इन टोल फ्री नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हो, ठीक है, with in working days between 10 से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है इसमें। हाँ जी, list of subject for SET. SET के लिए कौन कौन से सब्जेक्ट में आप जो है एग्ज़ाम दे सकते हो। केमिकल साइंस में, साइंसेज में, इंग्लिश, लाइफ साइंसेज में, commerce, economics, geography, Hindi, history, mathematical science, music, physical sciences, physical education, sociology, Sanskrit, political science, public administration, computer science and application, tourism administration and management, mass communication and journalism, philosophy, साइकोलॉजी और एजुकेशन में। इन ये बाईस टोटल सब्जेक्ट हैं, इनमें आप जो है सेट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। इनके लिए आप सब्जेक्ट जो है चूज़ कर सकते हो किसके लिए आपने देना है। कंडीशन ऑफ एलिजिबिलिटी, तो एलिजिबिलिटी आप देख सकते हो आपके लिए candidate who have secured at least 55% marks master degree, master degree में यानी कि मास्टर डिग्री में आपके जो है 55% होने चाहिए, 55% आपके मार्क्स जो हैं होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। और आगे देखते हैं, the PhD degree holder whose master level examination had been completed by nineteen nineteenth of September 1991। तो नीचे देख लेते हैं, या आप देख लेना, ऐसे वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं आपको मेन मेन ही यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। नेट सेट, तो इन्होंने बोला है कि सेम ही एलिजिबिलिटी यहाँ पे रहती है, थोड़ा ही यहाँ पे डिफरेंस होता है, ठीक है। तो scheme and date of test, तो आपके दो पेपर होंगे सेट के लिए, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड। एक होगा आपका 100 नंबर का, दूसरा होगा 200 नंबर का, ठीक है। 100 नंबर वाले में आपको 50 क्वेश्चन आएंगे, टाइम रहेगा 1 घंटा, और सेकंड जो आपका पेपर होगा उसके मार्क्स होंगे 200 नंबर का आपको पेपर होगा और उसमें क्वेश्चन होंगे 100 और टाइम भी आपको 2 आवर्स इसमें मिलेगा, ठीक है। और दो पेपर हो गए इसमें। और नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं क्या इन्होंने बताया है। सिलेबस ऑफ टेस्ट, ठीक है, all questions of paper 2 will be compulsory covering entire content of syllabus uploaded in the website. तो यहाँ से इनकी वेबसाइट के थ्रू आप जो है सिलेबस दे सकते हो, देख सकते हो पेपर 2 के लिए। और यहाँ पे examination fees and mode of payment की बात करें तो फ़ीस आपकी जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 700 रुपये है, अदर बैकवर्ड क्लासेस यानी कि OBC non creamy creamy layer के लिए साढ़े तीन सौ रुपये, और SC of S H P S T B P L S T H P S T B P L of H P P W D, इन सभी के लिए जो है आपकी फ़ीस लगेगी एक सौ पचहत्तर रुपये, वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपके लगेंगे। और यहाँ पर मोड ऑफ पेमेंट जो है ई पेमेंट आप कर सकते हो debit card, credit card, net banking के थ्रू। कैसे अप्लाई करना है आपको उनकी वेबसाइट के थ्रू अप्लाई करना है। वेबसाइट आपको बता दी है W W W dot H P P S C dot H P dot G O V dot in slash H P P S C. तो यहाँ पे आपने जाना है, इसको ओपन करने के बाद आपको सामने दिख जाएगा apply online for state eligibility test. तो आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन देख सकते हो दोस्तों, क्या क्या इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी हुई हैं इन्होंने। तो आप 30 दिसंबर से पहले पहले आप अप्लाई कर दें। There is no negative marking for incorrect answer, कोई भी नेगेटिव मार्किंग इनमें नहीं है, ठीक है। और बस यही थी कुछ ज़रूरी अपडेट आपके लिए, और इसका लिंक जो है, नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.